हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aman Analysis में। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इसमें आपको सीखने वाले हो आप कि how to check NDA exam marks, यानी कि nda की मार्कशीट को किस तरीके से चेक किया जाता है और आप लोगों का जो फाइनल मेरिट लिस्ट है, यानी कि जो कैंडिडेट सिलेक्ट होते हैं in the final merit list, उन लोगों को कैसे उनके नंबर देखने हैं। क्योंकि आपको मैं एक चीज़ बता दूं पहले ही कि आप लोगों के जो मार्क्स होते हैं, जो भी आप देते हो फॉर मैथ्स और गेट, ये आपको तभी शो होते हैं जब फाइनल मेरिट लिस्ट आती है। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि government of India press information bureau, इन लोगों ने ऑफिशियल जो nda 2 2019 का जो मेरिट लिस्ट है, फाइनल मेरिट लिस्ट, वो डिक्लेयर कर दी गई है फॉर 144th course of nda। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इनमें बहुत सारे बच्चे हैं जो सिलेक्टेड हुए हैं, तकरीबन 662 बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, यानी कि 662। अब बहुत से बच्चे ये पूछ रहे हैं कि 662 बच्चे सिलेक्ट हुए हैं तो इसका जो, जो सीट है वो कितनी थी? तो इसकी सीट केवल 415 थी, लेकिन बच्चे 662 कैसे सिलेक्ट हुए? तो मेरे दोस्त यहाँ पर सेकंड पॉइंट ध्यान से पढ़ना आप लोग, the result of medical examination have not been taken into account in preparing this list, यानी कि इस लिस्ट को प्रिपेयर करते हुए जो मेडिकल एग्जामिनेशन का रिजल्ट है वो नहीं देखा गया है। ये केवल वो बच्चे हैं जो एसएसबी राउंड में सिलेक्ट हुए हैं। अब इनमें बहुत सारे बच्चे अनफिट भी हुए होंगे इन मेडिकल, तो ये अनफिट कर, बिना अनफिट किए हुए पूरी लिस्ट है ये। ठीक है, तो आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि आप लोग अपना रिजल्ट कब देख सकते हैं। जो फिफ्थ पॉइंट है उनको ध्यान से पढ़ना। The result is also available on the UPSC website और however marks of the candidates will be available on the website after 15 days of date of declaration of final result. यानी कि जो रिजल्ट फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, जो फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, इसके 15 दिन बाद आप लोग अपने मार्क्स देख पाओगे। यानी कि जो बच्चे भी अपना nda का एग्जाम nda 2 2019 में दिए हैं वो लोग अपने नंबर देख पाएंगे। अब जैसे कि जो अब नया अटेम्प्ट होगा वो लोग कब देखेंगे? अब वो तब देखेंगे जब उनका फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा। ठीक है, जब एसएसबी राउंड मेडिकल सब कंप्लीट हो गया, जब फाइनल मेरिट लिस्ट आएगा तभी वो बच्चे अपना रिजल्ट देख पाएंगे। आपको मैं इस वीडियो में बता देता हूं कि कैसे देखना होता है। आपको केवल गूगल पे सर्च करना है UPSC मार्कशीट। ठीक है, आपको केवल सर्च करना है UPSC मार्कशीट, तो इस टाइप का कुछ इंटरफेस सबसे पहले खुलेगा UPSC मार्कशीट। तो इस पर क्लिक कर दोगे जब आप, जब इस पे आप क्लिक कर दोगे तब क्या होगा, तब इस टाइप का कुछ इंटरफेस खुल जाएगा। यानी कि जो भी रिजल्ट अगर अपलोड हुआ है फॉर मार्क्स तो वो आपको दिख जाएगा। जैसे कि अभी इसमें सीएपीएफ का असिस्टेंट कमांडेंट का जो है वो मार्क्स वो बच्चे देख सकते हैं। इन लोगों ने अपलोड किया है 27/8 को, केवल एक महीना टाइम मिलता है फॉर nda ऑल्सो। जब भी ये डिक्लेयर किया जाएगा ना, जो 15 दिन बाद डिक्लेयर किया जाएगा, तो एक महीने तक ही केवल अपने आप नंबर देख सकते हैं, ठीक है। तो क्लिक here पे, जैसे कि ऑप्शन असिस्टेंट कमांडेंट का क्लिक here पे अगर आप क्लिक करोगे तब आपसे रोल नंबर या फिर एप्लीकेशन नंबर, इन दोनों में से किसी के भी थ्रू आप अपने जो नंबर है वो देख सकते हैं। आप लोगों को Pariksha App के बारे में भी बता दूं कि ये टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करती है Pariksha App। इसके 1 मिलियन प्लस डाउनलोड है और आप लोगों को टेस्ट सीरीज इसमें करने का मौका मिलता है सबसे मिनिमम कॉस्ट में, चाहे आप nda की बात करो, चाहे एयरफोर्स की, चाहे नेवी की, जिसकी भी आप टेस्ट सीरीज बाय करना चाहते हो, आप Pariksha App को Playstore से डाउनलोड करके उसको परचेस कर सकते हो। और आपको अगर बहुत डिस्काउंट चाहिए तो आप AMAN50 Code इस्तेमाल कर सकते हो, यानी कि जो टेस्ट सीरीज आप लोगों को टू एट्टी रुपीज़ में मिलता है वो केवल वन फोर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा जब आप यूज़ करोगे कूपन कोड AMAN50। तो इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप Pariksha App से कर सकते हैं डाउनलोड और कर सकते हैं प्रैक्टिस, अपने आप को जज कर सकते हैं। इसमें आपको अपनी रैंकिंग भी पता चलेगी, तो सब कुछ पता चलेगा, तो ज़रूर इससे आप अपना प्रैक्टिस करिए। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत कुछ इसमें सीखने को मिला होगा। तो कोई भी डाउट हो अपने दिमाग में मत रखना, कमेंट सेक्शन में पूछना, सबका मैं क्लियर करने वाला हूं। तो चलता हूं मैं, जय हिंद, जय भारत।